नमस्कार आप देख रहे हैं एनपी न्यूज और स्वागत है आपका हमारी ताज़ा अपडेट में मैं हूँ आपके साथ अभिलाज टिम इंडिया के पूर्फ कप्तान MS धोनी को लेकर राउल द्रविट ने हाली में बड़े एक बड़ा खुलासा किया दरसल आपको बता देएं कि MS धोनी ने बतौर विकट कीपर और बतौर फिनिशर भारत में वो छबी बनाई जो शायद दुनिया ने कभी नहीं देखी थी बारतिय टीम को क्या पूरी दुनिया ने बेस्ट फिनिशर देखा बेस्ट विकट कीपर बल्लेबास देखा और एक ऐसा खिलाडी देखा जो कहीं से भी मैच का रूप पलट सकता था एक ऐसा खिलाडी जो की विकट के पीछे से भी मैच का रूप पलट सकता था ऐसे में राहू द्रविट की कप्तानी ने जब एमेस दुनि को नंबर तीन पर खिलाने की बात चीत हुई तो ज़रान राहू द्रविट ने दोनी को नंबर तीन पर जादा मौके नहीं दिये अलाकि दाजा की कप्तानी में दोनी नंबर तीन काफी खेले और नंबर तीन पर उनकी कई अतिहासिक पारी आया वाइजैक में 148 रनों का डेब्यू शयतक हो पाकिस्तान के खिलाब या फिर श्रिलंका के खिलाब खेली गई 183 रनों की नाबाद भाली दोनी ने बत और खिलाडी एक तीन नंबर पर जमकर रंस बनाए है उनका रेकॉर्ड भी काफी शानदार है लेकिन राहू द्रविट सेहर्शा बोगले एक इंटर्व्यू में पूछा कि आपने अमस्दोनी को नंबर तीन पर जादा मौकी क्यों नहीं दी हो सकता है उनके शतक जादा हो सकते थे लेकिन यहाँ पर उन्होंने साफ कहा कि थे उनके की जानता थे कि अमस्दोनी नंबर पाँ और नंबर छे कि लिए परफेक्ट है क्योंकि हरूआ जानता था कि मैच को किस तरीके से फिनिश कर सकते थे दूज़आ के दौरे में पाकिस्तान के किलाप को राम मचा दिया था पाकिस्तां में उन्होंने का कि एक अगे और शायद राहुद रविड की इसी सोच ने दोनी को बेस्ट फिरिशर बनाया। हाला कि हिरानी होती है दोनी के आकड़ों को देखकर क्योंकि ए खिलाडी जो नमबर 5 नमबर 6 पर खेला हो वो 10,000-11,000 रन बना कर रिटायर हुआ हो तो फिर उस खिलाडी को महान ही कहा जाएगा। लेगें वो रहुद रविडी थे जिसमें दोनी की फिनिशिंग शम्ता को पहचाना था और उन्होंने दोनी को नमबर 5 नमबर 6 के लिए तयार किया। और हमने देखा कि दोनी ने तरीब 16 से 17 सार अलतराश्टी क्रिकेट में जबरदस तरीके से राज किया। फिलाल इस खास अब्डेट में देखा इजाज़त और हमारे चानल ANP News को सब्सक्राइब करना वे खुर्ट है।